नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। दोस्तों आज इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं आपके SSC MTS tier second result और साथ ही आपकी फाइनल कट ऑफ के बारे में। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हो, किसी भी प्रकार की लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए आप हमारा चैनल Netizen Tutor सब्सक्राइब कर हमारे साथ जुड़ सकते हैं। चलिए दोस्तों, हम अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों जैसा आप सभी जानते हैं, टीयर सेकंड डिस्क्रिप्टिव एग्ज़ाम आपका कंप्लीट हो चुका है, आपके फिज़िकल के भी एडमिट कार्ड आ चुके हैं। अब यहाँ पर दोस्तों हम बात करें कि आखिर इसकी फाइनल जो कट ऑफ है वो आपकी कितनी रह सकती है, चांसेस कितने नंबर्स पर आपके फाइनल सिलेक्शन के चांसेस हो जाते हैं। तो दोस्तों अगर आपके टीयर वन में अगर आपके टीयर वन में 85 नंबर्स क्रॉस हैं, 85 प्लस मार्क्स हैं आपके टीयर वन में, साथ ही आपके टीयर सेकंड में दोस्तों जैसा कि आप सभी जानते हैं 40 टू 45 मार्क्स भी आ रहे हैं, तो भी आप अगर किसी भी जोन से बिलोंग करते हो तो आपका फाइनल सिलेक्शन हो जाएगा। साथ ही दोस्तों जो आपकी साउथर्न रीजन की और ईस्टर्न रीजन की जो जोन्स हैं, अगर आप वहाँ से बिलोंग करते हैं इतने मार्क्स के साथ तो बिल्कुल दोस्तों हंड्रेड परसेंट आपका सिलेक्शन हो जाएगा। वहीं दोस्तों अगर 85 प्लस मार्क्स ला रहे हैं आप फर्स्ट ईयर में तो आप फिज़िकल के लिए बिल्कुल जाएं, बिल्कुल भी फिज़िकल को स्किप ना करें। सेकेंडली हम बात करें आपकी टीयर सेकंड के रिज़ल्ट की, तो जैसा कि आप जानते हैं टीयर सेकंड के रिज़ल्ट में कम से कम आपका ढाई से तीन महीना लगता है रिज़ल्ट रिलीज़ करने में, क्योंकि उसमें आपकी जो कॉपीज़ हैं दोस्तों बाई हैंड आपकी चेक की जाती हैं, उसके बाद दोस्तों आपकी एनालिसिस कर आपके नंबर्स निकाले जाते हैं, तो उसमें थोड़ा प्रोसेस में थोड़ा टाइम लगता है। तो आपका जो रिज़ल्ट है दोस्तों हम जनवरी में एक्सपेक्ट कर सकते हैं, जनवरी मिड फिफ्टींथ ऑफ जनवरी तक आप रिज़ल्ट अपना एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि पंद्रह जनवरी 2023 से पहले पहले आपको रिज़ल्ट देखने को मिल जाएगा। बाकी वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। इसी प्रकार की अपडेट के लिए हमारे साथ जुड़े रहें। धन्यवाद।